हेलो गाइस, जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, हमारे बोड़ी एंड ब्रेंस अलग होने लगते हैं, I mean they start to fall apart स्लीप प्रोब्लेम्स अब मीडले लोगों को दिन के समय ठकान का एक कारान बन चुका है निंगी कमे से हार्ट अटेक और बहुत सारी हेल्प प्रोब्लेम्स के चांसिस को बहुत ज़्यादा बड़ा लेती है सबसे पहले आता है मेमेर इसूस जब हम सोते हैं, तब हमारा brain connections बनाता है, जो हमें help करता है चीजों को process and information को याद रखने में इसलिए निंग की कमी हमारी short term and long term memory पर negative impact डालते है नमबर टू, mood changes Sleep deprivation आपको moody, emotional and आपको easily गुज़ा करा देती है Sleep deprivation की illness आपको mood को affect करती है and anxiety and depression का काराण बन सकता है जो बाद में बढ़ सकता है time के साथ साथ नमबर टू, immunity को weak करना निंग की कमी आपकी immune system defense को कमजोर कर देती है ऐसे virus के अगेंट जिससे common cold और flu होते है और जब आप इसे germs के संपत में आते है तो आपके वीमार होन की chances बहुत बढ़ जाते है नमबर 4, weight gain निंग की कमी के साथ आपके brain के जो signal देने वाले chemicals है वो off balance हो जाते है As a result, जब आपके बस all dead enough food हो तब भी आप ज्यादा quantity में food लेने के try करते हो नमबर 5, risk of heart disease आपकी concentration, creativity and problem solving skill अच्छे से काम नहीं करती है जब आपको enough rest नहीं मिलती है और फिर आपको सोचने में और concentration में दिक्क्र आती है ताक कि आपको enough sleep नहीं मिलती है Number 7, risk of diabetes Lack of sleep आपके body में insulation के release को effect करती है जिससे blood sugar hormones कम होने रगते है और जीन लोगों enough sleep नहीं मिलती है उनका blood sugar level high रहता है और type 2 diabetes का risk बढ़ जाता है तो यही सार effects ते sleep deprivation के तो वीडियो अकर informative लगा एंड helpful लगा तो वीडियो को like and चैनल को subscribe जारू कर देना और यह वीडियो अपने friends और family के साथ share कर दो ताकि उनको भी पता चले कि sleep deprivation के कितने खराब खराब effects है तो मिलते हैं आगली वीडियो में Till then don't forget to do and inspire चैर